Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 11th biology का chapter number 20 locomotion and movement के वो टॉपिक्स जहां से लास्ट 15 इयर्स के अंदर जो है वो क्वेश्चन आ चुके हैं। और इस वीडियो का जो लास्ट हाफ पार्ट है उसको बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि वहां पर बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जहां से लास्ट कंटिन्यू ईयर्स जो है वो फोर टू फाइव ईयर्स से कंटिन्यू क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो वो टॉपिक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ऐसे तो इस चैप्टर के अंदर हम वही टॉपिक डिस्कस करेंगे जहां पर लास्ट 15 इयर्स के अंदर क्वेश्चन आ चुके हैं। तो यहाँ पर जो भी टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले, इससे पहले वाले सभी चैप्टर्स हम करवा चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो आपको आई बटन में या फिर चैनल पर प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर लीजिए। अगर आपको ncert वन शॉट करना है जहाँ पर हर एक लाइन को डिस्कस किया जाए तो वो भी ऑलरेडी करवा चुके हैं, वो भी चैनल पर प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर लीजिए। PYQ वगैरह भी चैनल पर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Locomotion and movement. तो जैसे आपको पता है कि यहाँ पर जितने भी जो ncert में फर्स्ट पैराग्राफ आए आपको रेयरली कहीं जो है वो neet के अंदर इस टाइप से क्वेश्चन देखने को मिलता है। अब मूवमेंट तो क्या होता है, कोई भी चेंज अगर हो जाए कहीं से भी तो वो मूवमेंट के अंदर आता है। बट एक बात आती है, व्हाट इज Locomotion। तो ह्यूमन बीइंग क्या कर सकता है, अपने लिम्स, जाज, आईलिड, टंग वगैरह को जो मूव करवा सकता है। ये सारी जो है वो मूवमेंट्स जो है वो रिजल्ट अगर चेंज कर रही है प्लेस और लोकेशन में, तो ऐसी जो वॉलेंट्री मूवमेंट होती है वो कहलाती है Locomotion। फॉर एग्जांपल आपका walking, running, climbing, flying, swimming, ये सब क्या है, लोकोमोटरी मूवमेंट होती है। ये आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। क्लियर है। अब यहाँ पर देखिए कोई अलग अलग ऑर्गेनिज्म अलग अलग पार्ट को यूज कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए जैसे पैरामीशियम हो गया, पैरामीशियम में जो सीलिया होते हैं वो मूवमेंट ऑफ फूड को साइटोफेरिंग्स और में मदद करती है। इसके अलावा वो Locomotion में भी मदद करती है, यानी पैरामीशियम में सीलिया दोनों मदद कर देते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें इस टाइप के आपको पता होनी चाहिए। ओके, अब हम चलते हैं आगे टाइप्स ऑफ मूवमेंट। तो यहाँ पर थ्री टाइप्स ऑफ मूवमेंट बोली गई है। एमोइबॉइड मूवमेंट होती है, सीलियरी मूवमेंट होती है और मस्कुलर मूवमेंट होती है। सबसे पहले बात करते हैं अगर एमोइबॉइड मूवमेंट की, तो ये क्या होती है, सम स्पेशल सेल होती है हमारी बॉडी के अंदर, जैसे मैक्रोफेज हो गया, ल्यूकोसाइट हो गया, वहां पर क्या होती है, एमोइबॉइड मूवमेंट होती है। अब इसमें होता है कि it is affected by pseudopodia formed by the streaming of protoplasm. जैसे अमीबा में होते हैं उसी टाइप पे यहाँ पे जो प्रोटोप्लाज्म होती है उसकी कुछ स्यूडोपोडिया स्ट्रक्चर बनते हैं, वो किसके अंदर आते हैं, एमोइबॉइड मूवमेंट के अंदर आते हैं। Cytoskeleton element like microfilaments are also involve the amoeboid movement. Microfilaments जो होते हैं साइटोस्केलेटन के, वो भी एमोइबॉइड मूवमेंट शो करते हैं। फिर आते हैं सीलियरी मूवमेंट। ये सेम ऐसे होते हैं, occur in most of our internal tubular organ. जो हमारे इंटरनल ट्यूबुलर ऑर्गन है वहां पर होती है सीलियरी मूवमेंट। अब यहाँ पर क्या होंगे, सीलिएटेड एपिथेलियम होंगे, वहीं पर हमें सीलियरी मूवमेंट देखने को मिलती है। अब यहाँ पे जो कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट होती है सीलिया की, जैसे ट्रेकिया हो गया, वहां पर हम क्या कर सकते हैं, जो डस्ट पार्टिकल वगैरह है उनको रिमूव करवा सकते हैं, फॉरेन सब्सटेंस जो आ चुके हैं एटमॉस्फेयर के साथ में उनको रिमूव करवा सकते हैं, तो ट्रेकिया के अंदर सीलियरी मूवमेंट हो सकती है। इसी टाइप से हमारा जो ओवा होता है जो फीमेल्स के अंदर, तो वहां पर जो ओवा होता है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर, वो भी जो है वो सिलियरी मूवमेंट के थ्रू जो उसकी मूवमेंट होती है। तो ये दो एग्जाम्पल है। और इससे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन एनिमल्स वाला जो चैप्टर था जहां पर हमने बात की थी, वहां से क्वेश्चन भी आ चुके हैं आपके AIPMT में, तो वो वाला link भी है। ओके, अब हम आगे बात करते हैं मस्कुलर मूवमेंट की। मस्कुलर मूवमेंट क्या होती है, यानी जो मसल्स की मूवमेंट होती है, जैसे मूवमेंट ऑफ our limbs होगी, जाज होगी, टंग होगी एक्सेट्रा, ये सब क्या होती है, मस्कुलर मूवमेंट के अंदर आती है। यहाँ पर क्या होती है, आपकी कॉन्ट्रेक्टाइल प्रॉपर्टी होती है मसल्स की, जहाँ पे एक्टिवली यूज किया जाता है किसके अंदर, Locomotion एंड अदर मूवमेंट्स के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर। ज्यादातर ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर होता है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अभी हम बात करते हैं आगे मसल्स के बारे में। तो मसल्स में हमने चैप्टर नंबर 8 जो था हमारा, यहाँ पर हमने सीलिया एंड फ्लैजिला की जो है वो उन चीज़ों की स्टडी की थी। बट आपको बता दूं जो हमारे मेन मसल्स वगैरह होती हैं, यहाँ पे तीन मसल्स आते हैं। कौन कौन से आते हैं देखिए, based on their location three types of muscles are identify, skeletal muscles, visceral muscle और कार्डियक मसल्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये तीनों की तीनों हम डिस्कस कर चुके हैं कहाँ पर, जो हमारा चैप्टर नंबर 8 था स्ट्रक्चरल ऑर्गेनिज्म इन एनिमल्स, वहाँ पे मसल्स टिश्यू के अंदर हमने डिस्कस किया था। और आपको बता दूं कि वहाँ के डायग्राम वगैरह और और टाइप से जो है वो A I P M T NEET में क्वेश्चन आ चुका है और वो पार्ट यहाँ पे लिंक है। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं स्केलेटल मसल्स का। स्केलेटल मसल्स कौन सी मसल्स होती है, जो स्केलेटल हमारी जो बोन्स होती है उसके साथ में एसोसिएट होती है, वो स्केलेटल मसल्स होती है। सबसे पहले याद क्या याद रखना है कि यहाँ पे जो अपीयरेंस होती है वो स्ट्रिप्ड होती है, इसलिए इनको स्ट्रिएटेड मसल्स भी बोलते हैं। इनकी एक्टिविटीज होती है वो वॉलेंट्री कंट्रोल में होती है ऑफ द नर्वस सिस्टम, तो इसलिए इनको वॉलेंट्री मसल्स भी बोला जाता है। ये याद रखना, स्ट्रिएटेड मसल्स भी बोलते हैं, वॉलेंट्री मसल्स भी बोलते हैं, स्केलेटल मसल्स भी बोलते हैं। They are primary involve in locomotory action, ये ज़्यादातर लोकोमोटरी एक्शन और बॉडी पोस्चर को चेंज करने में मदद करती है। फिर हम बात करते हैं विसरल की। अब ये विसरल कहाँ पे मिलती है, located on the inner wall of hollow visceral organ. जो होलो विसरल ऑर्गन वगैरह होते हैं वहां पर मिलती है, जैसे एलिमेंट्री कैनाल हो गई, रिप्रोडक्टिव ट्रैक हो गई, वहां पर विसरल मसल मिलती है। यहाँ पे कोई भी स्ट्रिएशन नहीं होता है अपीयरेंस में, इसलिए इनको नॉन स्ट्रिएटेड मसल्स भी बोला जाता है, स्मूथ मसल्स भी इनको बोला जाता है, स्मूथ मसल्स बोला जाता है, नॉन स्ट्रिएटेड मसल्स बोला जाता है, विसरल मसल्स बोला जाता है। इसके अलावा इनवॉलेंट्री बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इनके जो एक्शंस होते हैं वो हमारे वॉलेंट्री कंट्रोल में नहीं होते हैं। अब यहाँ से हमारा AIPMT 2011 में क्वेश्चन आ चुका है। They assist for example the transportation of food through the digestive tract. Digestive tract में फूड पहुंचाने का काम जो विसरल मसल्स को होगा, gamete through the genital tract, ये सब कुछ विसरल मसल के अंदर आते हैं। फिर हम बात करते हैं कार्डियक मसल्स की। जो हार्ट की मसल्स होती है उसको हम बोलते हैं कार्डियक मसल्स। कार्डियक मसल्स में आपको याद रखना है कि यहाँ पे ब्रांचिंग पैटर्न होता है। इसके अलावा यहाँ पर क्या होती है, स्ट्रिएटेड होती है, बट ये इनवॉलेंट्री होती है। क्लियर है? तो ये भी आपको याद रख लेना है। चलिए अब हम आगे बात करते हैं। अब हम जो है वहाँ पे स्टडी करेंगे स्केलेटल मसल्स को थोड़ा सा डिटेल में कि कैसे ये सब कुछ इसका स्ट्रक्चर होता है और कैसे ये जो है ये सब कुछ अपना फंक्शन परफॉर्म करती है। तो यहाँ पर ये स्केलेटल मसल्स का जो है वो मसल बंडल और मसल फाइबर वगैरह दिखाई गया। देखिए, each organise skeletal muscles in our body is made up of number of muscles bundle और फेसिकल, यानी फेसिकल या फिर मसल्स बंडल से मिलकर बनती है। ये यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया कि इस टाइप से यहाँ पर ये मसल बंडल या फिर फेसिकल होती है। इसके अंदर अलग अलग चीजें होती है। देखिए, held together by a common collagen connective tissue layer called the fascia. इसके बाहर जो लेयर होती है वो होती है फेसिका।
अब जो हर एक मसल बंडल होती है उसके अंदर बहुत सारे मसल्स फाइबर होते हैं। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है मसल्स फाइबर, मसल सेल्स अलग अलग होते हैं, बहुत सारे होते हैं। क्लियर है। यहाँ पे जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसको बोलते हैं सार्कोलेमा। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं? सार्कोलेमा। जैसे साइटोप्लाज्म होता है उसको बोलेंगे सार्कोप्लाज्म। तो सार्को आप समझ लेना कि वो मसल से रिलेटेड बात कर रहा है। क्लियर है। और यहाँ पे जो मसल्स होती है वो सिनसाइटियम होती है, यानी बहुत सारी न्यूक्लियस इसके प्रेजेंट होती है। किसके अंदर? सार्कोप्लाज्म के अंदर। इसके अलावा यहाँ पे जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उसको सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोल देते हैं। तो इसी टाइप से यहाँ पे जो मसल फाइबर होती है वहाँ पे कैल्शियम आयन बहुत ज़्यादा स्टोर रहते हैं। क्यों? क्योंकि अभी आपको पता चल जाएगा कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने में जो कैल्शियम आयन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं, एक characteristic feature of the muscle fibre is the presence of large number of parallelly arranged filament in the sarcoplasm called the myofilament और मायोफाइब्रिल्स। तो यहाँ पर पैरेलली अरेंज मायोफिलामेंट्स या फिर मायोफिलामेंट्स होते हैं और ये डार्क और लाइट कलर के होते हैं। इसमें मेन आपकी दो प्रोटीन होती है, एक एक्टिन प्रोटीन होती है और एक आपकी क्या होती है, मायोसिन प्रोटीन होती है। यहाँ पे जो लाइट बैंड होता है उसमें एक्टिन प्रोटीन होता है, उसको आई बैंड भी बोल सकते हैं, आइसोट्रोपिक भी बैंड बोल सकते हैं। जो डार्क होता है उसको एन आइसोट्रोपिक या फिर ए बॉन्ड बोला जाता है और वहाँ पे मायोसिन प्रोटीन प्रेजेंट होती है। ये दोनों के दोनों कैसे होते हैं, आपके बहुत प्रोटीन जो होते हैं वो रोड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं और पैरेलल होते हैं एक दूसरे के। ये चीज़ आपको याद रखनी है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे centre of the I band, ये जो आई बैंड है आइसोट्रोपिक बॉन्ड है, यहाँ पे सेंटर में एक इलास्टिक फाइबर लाइन होती है जिसको बोलते हैं जेड लाइन, जो इनको बाइसेक्ट करती है। ये चीज आपको याद रखना है। जो थिक फिलामेंट ए बैंड है वहां पर भी ऑल्सो मिडल एक लाइन होती है जिसको एम लाइन बोला जाता है, और ये ए बैंड और आई बैंड जो होते हैं वो अरेंज होते हैं कुछ इस टाइप से। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा, देखिए यहाँ पे आपको समझ में आएगा। ये देखिए हमारा आई बैंड है, ये यहाँ से यहाँ से लेके आई बैंड है, तो आई बैंड के बिल्कुल बीच में जो लाइन है उसको बोलते हैं जेड लाइन। ये हमारा ए बैंड है, यहाँ पर देखिए यहाँ से यहाँ तक ये वाले जो आपको रेड में दिखाई दे रहे हैं ये डार्क वाले हैं, और ये थोड़े से लाइट में दिखाई दे रहे हैं ये लाइट बैंड है। लाइट बैंड को क्या बोलते हैं, आइसोट्रोपिक बैंड, और डार्क बैंड को क्या बोलते हैं, एन आइसोट्रोपिक बैंड। ये जो ए बैंड है ये क्या हो गया हमारा, एन आइसोट्रोपिक बैंड हो गया, और ये जो हमारे पास में जो दिखाई दे रहा है ये कौन सा हो गया, आइसोट्रोपिक बैंड हो गया। क्लियर हो गया। अब इस ए बैंड के बिल्कुल बीच में जो लाइन होती है उसको बोलते हैं एम लाइन, और जहां पर केवल और केवल हमारे पास में जो है वो डार्क बैंड प्रेजेंट होती है इसको बोलते हैं एच जोन। ये चीज क्लियर होनी चाहिए। और जो दो जेड लाइन होती है, ये वाली एक जेड लाइन होगी, एक ये वाली जेड लाइन होगी, इनके बीच का जो एरिया होता है उसको बोलते हैं सार्कोमेयर, और ये फंक्शनल यूनिट होती है। ये चीज आपको याद रखना है। यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है, The portion of the two myofibril between the two successive Z line is considered as the functional unit of contraction that is called the sarcomere. अब कैसे क्या कुछ होता है ये ध्यान से देखिए। 2013 में यहाँ पे क्वेश्चन आ चुका है। रेस्टिंग स्टेज में क्या होता है, the edge of the thin filament on either side of the thick filament partially overlap the free end. अब ध्यान से देखिए, अभी ये ना पार्शियली ओवरलैप है, मतलब इसका मतलब क्या है कि कंप्लीटली ओवरलैप नहीं है, मतलब यहाँ पे इतना गैप है, ये गैप जो दिखाई दे रहा है वो एच जोन है। पर जैसे ही कॉन्ट्रेक्शन होगा ना, कॉन्ट्रेक्शन होगा तो ये जो आपका लाइट बैंड है ये इधर आएगा, ये इधर आएगा, ये एक दूसरे के ऊपर आएंगे और इसको बिल्कुल कवर कर लेंगे और एच जोन जो होगा वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा जब कॉन्ट्रेक्शन होगा। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, रेस्टिंग स्टेज की बात करें। The edge of the thin filament on either side of the thick filament partially overlap the free end of the thick filament, leaving the central part of the thin filament, the central part of the thick filament not overlapped by the thin. इसको बोलते हैं एच जोन, जो अभी अभी मैंने बताया था, वहां से 2013 में क्वेश्चन आ चुका है, आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, फिर यहाँ पे बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ जो आपके कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन वगैरह के, उनके बारे में बात करते हैं। आपको डायग्राम से समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे एक्टिन फिलामेंट और मायोसिन फिलामेंट की बात करते हैं। सबसे पहले जो एक्टिन जो लाइट कलर दिखा दिखा रहा है उसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं। तो इसके अंदर मेनली तीन चीजें होती है। एक होता है आपका ट्रोपोनिन जो कुछ कुछ गैप पे होता है, एक आपका होता है ट्रोपोमायोसिन और एक आपका होता है एफ एक्टिन। ये इस टाइप से समझ लीजिए कि एफ एक्टिन एक आपकी माला लीजिए मोतियों की बड़ी सी, उसको इस टाइप से जो है वो थोड़ा सा रोटेट कर दीजिए। फिर आपका ट्रोपोमायोसिन मान लीजिए आपको गोल्ड चेन लीजिए उसके ऊपर रख दीजिए, फिर थोड़े से डायमंड इधर इधर रख के रखेंगे तो इस टाइप का कुछ स्ट्रक्चर होता है, ये आपको दिखाई दे रहा है। मेन तीन चीजें आपको ये याद रखनी है कि यहाँ पर जो एक्टिन फिलामेंट होता है वो इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है। फिर आपको याद रखना है मायोसिन, जिसको हम मेरोमायोसिन बोलते हैं। यहाँ पर देखिए दो तीन स्ट्रक्चर आपको याद रखने हैं। ये आपकी क्या हो गई, टेल हो गई, ये क्रॉस आर्म हो गया, ये हेड हो गया। हेड पे आपको एक्टिन बाइंडिंग फिलामेंट मिल जाएंगे, मतलब ये जो एक्टिन है ये यहाँ पर बाइंडिंग करेंगे और आपका एटीपी बाइंडिंग साइट मिल जाएगा, मतलब एटीपी यूज होगी ना, तो यहाँ पर ये चीज आपको याद रखनी है। अब देखिए each meromyosin has two important part है, globular head part and short and tail part. जो हमारा हेड पार्ट होता है उसको हैवी मेरोमाइसिन बोलते हैं, और ये जो हमारा ये वाला जो पार्ट है जहाँ पे टेल वगैरह आ जाती है ये हमारा लाइट मेरोमाइसिन होता है। और ये क्रॉस आर्म आपको दिखाई दे रही होगी डायग्राम में। यही सब कुछ यहाँ पे बताने की कोशिश की है, कोई क्वेश्चन वगैरह आपको दिखाई नहीं देगा। ओके, फिर बात करते हैं हम किसके बारे में, मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन। ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर ध्यान से देखिए, डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। ये हमारा पोर्शन जो दिखाई दे रहा है वो कौन सा है, थिक फिलामेंट यानी मायोसिन। ये ऊपर जो दिखाई दे रहा है वो कौन सा हो गया, थिन फिलामेंट यानी आपका एक्टिन। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए जो एक्टिन है वो क्या कर रहा है, एक्टिन फिलामेंट ऐसे क्या कर रहा है, उसके ऊपर जो है वो मूव कर रहा है। तो ये चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए, बस यही यहाँ पे सारे फंडा क्लियर होता है। देखिए अब आपको क्लियर हो जाएगा। A neural signal reaching this junction release a neurotransmitter acetylcholine. ये याद रखना है कि यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर में क्या रिलीज होता है, acetylcholine, which generate an action potential in the sarcolemma. और सार्कोलेमा में एक एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, उससे क्या होता है देखिए, this spread through the muscle fibre and cause the release of calcium ion. अभी आपको समझ में आ गया कि सार्कोप्लाज्मा में कैल्शियम आयन क्यों होते हैं, क्योंकि यहाँ पे वो रिलीज होते हैं into the sarcoplasm. Increase in calcium ion, जैसे ही कैल्शियम आयन बहुत ज्यादा हो जाते हैं, leads to the binding the calcium with the sub unit of troponin on active filament. तो जो एक्टिन के अंदर जो ट्रोपोनिन फिलामेंट थे वहां पर वो सब यूनिट के साथ में बाइंडिंग होने लगते हैं, thereby remove the masking of the active site of myosin. और फिर क्या करते हैं, जो मायोसिन की एक्टिव साइट होती है उसको रिमूव कर देते हैं। क्यों? क्योंकि एक्टिव साइट कौन सी होगी, जहां पे एटीपी बाइंड करेगा।
Utilising the energy from ATP hydrolyse, अब यहाँ पे एटीपी हाइड्रोलाइज यूज हो गया, यानी एटीपी एनर्जी यूज होगी। The myosin head now bind with the exposed active site of the actin from the cross bridge. तो यहाँ पर जो एक्टिन की जो एक्टिव साइट थी वहां पर वो क्या कर जाएगा, वहां पर बाइंड कर जाएगा। कैसे, एक एटीपी का यूज करते हुए, सॉरी ये चीज समझ में आ गई। Okay, this pull to the attach actin filament toward the centre of the A band. तो वो ए बैंड के जो सेंटर है उधर जो है वो पुल करेगा। The Z line attached to this actin are pulled towards inner bar, thereby causing a shortening of the sarcomere contraction. और फिर दोनों Z line आसपास पास में आने लगेगी तो वो क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा। आगे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ये चीज़ याद रखना, क्योंकि यहाँ पे फोर टाइम क्वेश्चन आ चुके हैं 2006 में, 13 में, 18 में और 2021 में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर देखिए, It is clear from the above step that during the shortening of the muscles contraction, the I band get reduced. यहाँ पर I band जो होता है वो रिड्यूस होता है, A band जो रहता है वो उतना ही रहता है जितना पहले था। मायोसिन जो होती है वो एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो होती है उसको रिलीज कर दिया जाता है। The new ATP bind and the cross bridge are broken हो जाता है। यहाँ पर आपको ये समझ में आएगा। यहाँ से देखिए, ये आपको ध्यान से देखिए, पहले जो आपका सार्कोमेयर की लेंथ है ये इतनी है, फिर ये कितनी हो गई, इतनी हो गई, और अब ये कितनी हो गई, इतनी हो गई। इसका मतलब क्या हो गया, जो सार्कोमेयर है वो शॉर्ट हो गया। ये चीज क्लियर आ गई, ओके। अब आई बैंड देखिए यहाँ पर इतना था, अब देखिए आई बैंड इतना सा रह गया, अब देखिए आई बैंड कहीं दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, तो आई बैंड क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। अब देखिए ए बैंड पहले इतना था, अब भी इतना है, ये इधर हो गया थोड़ा, अब भी इतना है, इतना ही हो गया। तो इसका मतलब क्या है, ए बैंड तो सेम रहा, आई बैंड जो है वो शॉर्ट हो गया, जो हमारी दो जेड लाइन के बीच में सार्कोमेयर था वो भी शॉर्ट हो गया। इसके अलावा जो एच जोन था, ये वाला हमारा एच जोन था ना, ये वाला, अब एच जोन यहाँ पे कहीं दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है। तो इस टाइप से आपको याद रखना है। क्लियर होगी। तो यहाँ पर एच जोन जो होता है वो भी गायब हो जाता है। तो ये सब कुछ था फंडा जहाँ से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे गए हैं। ओके, तो अब हम बात करते हैं स्केलेटल सिस्टम के बारे में, और सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए वो स्केलेटल सिस्टम से पूछे गए हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए स्केलेटल सिस्टम के अंदर क्या होते हैं, बोन्स होते हैं और कुछ एक कार्टिलेज होती है, ये आपको पता है। अब कितने बोन्स होते हैं, क्या कुछ होते हैं, तो ह्यूमन बींग्स के अंदर एडल्ट के अंदर 206 बोन होते हैं और कुछ एक कार्टिलेज होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर इनको दो प्रिंसिपल में डिवाइड किया गया, एक एक्सियल और एक अपेंडिकुलर स्केलेटन। एक तो किया गया किसको, एक्सियल स्केलेटन, और दूसरा किसमें कन्वर्ट किया गया है आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन। एक्सियल स्केलेटन के अंदर आपकी 80 बोन्स होती है। एक्सियल स्केलेटन के अंदर कितनी होती है, 80 बोन्स होती है, आपको ये याद रखना है। बाकी जितनी भी बोन्स हो गई वो सारी की सारी कहाँ पे आ गई, अपेंडिकुलर में आ गई। Distributed along the main axis to form the body. देखिए the skull, vertebral column, sternum, ribs, यहाँ पर ये सारी एक्सियल के अंदर आती है। ये जो हमारे पास में एक्सियल स्केलेटन होता है जिसके अंदर 80 बोन्स आती है, उसके अंदर आपका स्कल आ जाता है, वर्टिब्रल कॉलम आ जाती है, स्टर्नम आ जाता है, रिब्स आ जाता है, ये सब कुछ। इसके अलावा 6 बोन अलग से हो गई, कौन सी, 2 set of bone cranial and facial, they total total 22 bones. जो हम बात करें ईयर के अंदर, यहाँ पर देखिए आपका याद आ जाएगा 6 बोन्स अलग हो गई। Each middle ear content of 3 tiny bone, malleus, incus, stapes, collectively called ear ossicle. यहाँ पे दो बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
ये चीज़ क्लियर हो गई। तो अब देखिए यहाँ पे टोटल 86 हो गई, ये तो 80 तो ये हो गई, 6 हमारे पास में कौन सी हो गई, जो ईयर ओसिकल वाली हो गई, तो ये हो गई 86। और अगर हम इसमें 120 ऐड करें तो कितना होता है भैया, तो ये 6 हो गई, ये 8 और 2 कितनी हो गई हमारे पास में 0 और ये 206। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो अपेंडिकुलर स्केलेटन है उसके अंदर क्या आते हैं, 120 बोन्स आते हैं। डायरेक्टली बता देता हूँ 120 बोन्स कैसे आते हैं। हमारे पास में यहाँ पे 4 लिम्स है, मतलब दो हैंड्स हो गए और दो ही लेग्स हो गए। तो हर एक हैंड में, ईच हैंड में हमारे पास में 30 बोन्स होती है, तो टोटल 4 लिम्स हो गए, तो 4 इंटू थर्टी कितनी हो गई, 120 हो गई। ये याद रख लेना, बस इतना सही है। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं एक एक करके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास में क्या आता है, स्कल आता है, तो स्कल से स्टार्ट करेंगे। Skull, skull is composed of two set of bone. यहाँ पे स्कल में दो सेट ऑफ बोन होती है, क्रेनियल और फेशियल, जिसमें टोटल कितनी बोन्स हो गई, 22 बोन्स हो गई। अब देखिए क्रेनियल बोन्स कौन सी होती है, क्रेनियल बोन्स होती है जो हमारे पास में जो ब्रेन को कवर करती है। टोटल 18 नंबर होती है, हार्ड प्रोटेक्टिंग, और ये क्या करती है, cranium for the brain, brain को कवर करती है। इसके अंदर कौन सी आ गई आपकी, फ्रंटल बोन आ गई, क्लियर है, ये एक ही होती है। पेराइटल आ गई दो, टेम्पोरल आ गई दो, ओसीपिटल आ गई आपका, और ये आपका यहाँ तक आ गई, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये कितनी हो गई हमारे पास में, 8 बोन्स हो जाती है। तो ये आपको याद रखना है। ओके, हम बात में आगे बात करते हैं फेशियल के अंदर। फेशियल के अंदर कितनी होती है, facial is made up of 14 skeletal element which form the front part of the skull. तो ये फ्रंट पार्ट में बनाते हैं sphenoid, ethmoid, lacrimal, nasal, zygomatic bone, maxilla, mandible, इस टाइप से। और एक यू शेप में सिंगल बोन होती है जिसको हाइएड बोलते हैं, ये आपको दिखाई दे रहा होगा hyoid bone is present in the base of the buccal cavity, also include the skull, और ये स्कल के अंदर ही आती है। क्लियर हो गया। ओके, ये सॉरी इथेमोइड बोन जो होती है वो आपका क्रेनियल के अंदर आती है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर आगे, the skull region articulate with the superior region of the vertebral column with the help of occipital condyle, जिसको बोलते हैं डाइकोंडाइलिक स्कल। ये आपको याद रखना है कि यहाँ पर जो स्कल रीजन होता है उसके अंदर जो सुपीरियर रीजन होता है वर्टिब्रल कॉलम का, वो किसके साथ में, जो आपका यहाँ पर जो ओसीपिटाइल कॉन्डाइल होता है उसके साथ में करता है, तो इसको डाइकोंडाइलिक स्कल भी बोलते हैं। अब हम बात करते हैं वर्टिब्रल कॉलम के बारे में। तो वर्टिब्रल कॉलम के अंदर हमारे सामने ये डायग्राम दिखा रहा है, सर्विकल वर्टिब्रा होती है, थोरेसिक वर्टिब्रा होती है और लंबर होती है, उसके बाद में सैक्रम और कॉकिक्स होती है। सर्वाइकल कितनी होती है हमारे पास में, 7 होती है। थोरेसिक कितनी होती है हमारे पास में, 12 होती है। लंबर हमारे पास में कितनी होती है, 5 होती है। सेकंड कितनी होती है हमारे पास में, 1 होती है। और कॉकिक्सियल जिसको कॉकिक्स भी बोलते हैं वो भी कितनी होती है, 1 होती है। तो इस टाइप से टोटल कितनी हो जाती है, 26 हो जाती है। ये हमें याद रख लेना है। क्लियर हो गया। ओके, अब हम आगे चलते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया, देखिए the number of cervical vertebra are 7 in almost all mammal. ये इंपॉर्टेंट याद रखना है कि जो सर्वाइकल वर्टिब्रेटा होती है वो लगभग सब में 7 ही होती है जितने मैमल्स होती है, including human beings. The vertebral column protect the spinal cord, ये स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करती है, हेड को सपोर्ट करती है, और बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं अटैचमेंट के जहाँ पे रिब्स अटैच होती है। स्टर्नम जो है वो एक फ्लैट बोन है, कहाँ पे होती है ये, ventral mid line of thoracic, जो थोरेसिक होता है उसका वेंट्रल साइड के अंदर मिड लाइन होती है स्टर्नम। काफी इंपॉर्टेंट याद रखना है, 2021 में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए रिब केज की बात करें तो यहाँ पर ये आपको रिब केज दिखाई दे रहा होगा। ये ट्रू रिब्स होगी, कहाँ से लेकर 1 से लेकर 7 तक। 8 9 10 कौन सी होगी, फॉल्स रिब होगी, और 11 और 12 कौन सी होगी, फ्लोटिंग रिब्स होगी। 12 इधर होती है, 12 इधर होती है। देखिए there are 12 pair of ribs, ये याद रखना है। पेयर का मतलब क्या हो गया, 12 इधर हो गई और 12 इधर हो गई। Each rib is a thin flat bone connected dorsally to the vertebral column. तो ये पीछे की साइड तो वर्टिब्रल कॉलम से अटैच होती है, वेंट्रली ये जो है वो स्टर्नम से अटैच होती है। देखिए it has two articulate surface on the dorsal end and the hence are called bicephalic. और यहाँ पर दो आर्टिकुलेट सरफेस होती है, इसलिए इसको बाईसीफेलिक बोलते हैं। अब ये वाला जो पोर्शन है वो काफी इंपॉर्टेंट है, मैं क्यों बोल रहा हूँ तो आपको समझ में आ चुका होगा मैं क्यों बोल रहा हूँ। देखिए यहाँ से यहाँ तक 7 में, 10 में, 17 में, 19 में, 20 में, 20 में, तो इसीलिए ये काफी इंपॉर्टेंट हो गई। देखिए first 7 pair of rib are called true ribs. मैंने इसको बोला था ना ये ट्रू रिब्स होती है पहली, जिसको बोलते हैं वर्टिब्रो स्ट्रेन स्टर्नल। वर्टिब्रो स्टर्नल क्यों बोलते हैं, क्योंकि स्टर्नम के साथ में जो है वो डायरेक्टली अटैच होती है, इसके लिए इसको वर्टिब्रो स्टर्नल रिब्स भी बोला जाता है ट्रू रिब्स को। और dorsally they are attach to the thoracic vertebra and ventrally to the sternum with the help of the hyaline cartilage. Hyaline cartilage की मदद से ये यहाँ पे अटैच होती है। आगे बात करते हैं एट्थ, नाइन्थ और टेंथ की। Of ribs do not articulate directly with the sternum, ये डायरेक्टली स्टर्नम के साथ में अटैच नहीं होती है, but join with the seventh rib with the help of hyaline cartilage. तो ये जो 8 9 10 है वो 7 के साथ अटैच होती है with the help of hyaline cartilage, और इसीलिए इनको बोला जाता है वर्टिब्रोकॉन्ड्रल फॉल्स। वर्टिब्रोकॉन्ड्रल क्यों? क्योंकि आपकी जो है वो कार्टिलेज से अटैच है, डायरेक्टली डायरेक्टली स्टर्नम से अटैच नहीं है, तो ये वाली वो वर्टिब्रा हो गई जो यहाँ पे कार्टिलेज से अटैच है, तो वर्टिब्रोकॉन्ड्रल यानी फॉल्स रिब भी बोला जाता है। फिर लास्ट के जो दो पेयर्स हो गई 11 और 12, 11 और 12 वाला, ये कहीं से भी कनेक्टेड नहीं होते वेंट्रली साइड, जबकि पीछे से तो कनेक्ट होते हैं आपका वर्टिब्रल कॉलम के साथ में, बट आगे से कहीं से भी अटैच नहीं होते, इसलिए इनको फ्लोटिंग रिब्स भी बोला जाता है। Thoracic vertebra, ribs and sternum together form the rib cage. तो ये सब कुछ मिला के क्या बनते हैं, रिब केज बनाते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे अपेंडिकुलर स्केलेटन के बारे में। देखो मैंने आपको बोला था अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर टोटल कितनी होती है, 120 बोन होती है। लिम्स हमारे पास में कितनी होती है, 4। हर एक लिम्ब में कितनी बोन हो गई, 30, तो 30 इंटू 4 कितनी हो गई, 120 बोन्स हो गई। याद आ गया, ओके। अब एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हैंड के अंदर काउंट कर लेना, आप देख लो। सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना, ये हो गई। अब यहाँ पर बात करते हैं कार्पल, जो रिस्ट बोन होती है कितनी हो गई, 8 हो गई। मेटाकार्पल कितनी हो गई, 5 हो गई। और फेलेंजेस कितनी हो गई, 14 हो गई। तो काउंट कर लो, ह्यूमरस हो गई 1, रेडियस हो गई 1, अल्ना हो गया 1, तो ये हो गई टोटल कितनी हमारे पास में 3। और 8 और 3 कितनी हो गई, 11। 11 प्लस 5 कितनी हो गई हमारे पास में, ये हो गई हमारे पास में 16। और फेलेंजेस कितने हो गए हमारे पास में 14, तो ये कितने हो गए 6 और 4 0, और ये टोटल 30 बोन्स हो गए। अब आपको समझ में आ गया या नहीं आया, ओके। तो ये सारी जो है वो हमारी किसकी होगी, बोन्स ऑफ द हैंड की होगी। अब हम बात करते हैं लेग्स के बारे में। लेग्स की बात कर लेते हैं। फीमर हो गई जिसको थाई बोन बोलते हैं, और ये लॉन्गेस्ट बोन है, याद रख लेना। टीबिया हो गया 1, फेबुला हो गया 1, टार्सल हो गया हमारे पास में जो एंकल बोन है वो 7 है, मेटाटार्सल 5 है, एंड फेलेंजेस हमारे पास में 14 इन नंबर्स। तो यहाँ पर देख लीजिए, और और एक कप शेप्ड बोन है जिसको बोलते हैं पटेला, जो कि नी को कवर करता है। सबसे पहले फीमर हो गया एक, टीबिया हो गया एक, फेबुला हो गया हमारे पास में एक, और ये कितने हो गए प्लस सेवन हो गए, तो ये टोटल हो गए टेन, टेन और ये कितने हो गए प्लस फाइव, ये हो गए हमारे पास में फिफ्टीन, फिफ्टीन और ये फोर्टीन कितने हो गए हमारे पास में ट्वेंटी नाइन, और एक पटेला वाला हो गया तो ट्वेंटी नाइन प्लस वन कितने हो गए थर्टी, तो ये लेग्स में कितने हो गए थर्टी, हैंड्स में कितने हो गए थर्टी, और अब यहाँ पे इस टाइप से हमारे पास में टोटल वन ट्वेंटी बोन्स आ गए। अब यहाँ पर होते हैं हमारे पास में पेक्टोरल और पेल्विक ग्रिडल, काफी इंपॉर्टेंट आपको सामने दिखाई दे रहा है, मेरे को बताने की कोई जरूरत नहीं है कि कितनी बार क्वेश्चन आ चुके हैं, टेन में, इलेवन में, फिफ्टीन में, ट्वेंटी और ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आ चुके हैं। अब पेक्टोरल गिर्डल जो होंगे वो ऊपर वाले पोर्शन के अंदर होंगे, मतलब हैंड्स के साथ लगते होंगे। पेल्विक ग्रिडल जो होंगे वो लेग्स के साथ लगते हुए होंगे। ओके, बात करते हैं आगे। Help in the articulation of the upper and the lower limbs, यानी जो अपर एंड लोअर लिम्स है उनको आर्टिकुलेट करने में हेल्प करते हैं। With the axial skeleton each girdle is formed of two halves, ये दो हाफ से मिलकर बनता है। Each half of the pectoral girdle consist of clavicle and scapula. तो यहाँ पर जो पेक्टोरल ग्रिडल है इसके अंदर दो पार्ट होते हैं, एक क्लेविकल होता है और एक आपका क्या होता है स्केपुला होता है। अब ये स्केपुला क्या होता है, यहीं से सबसे ज्यादा स्टार्ट हो जाते हैं क्वेश्चन। स्केपुला जो है वो एक लार्ज ट्रायंगुलर फ्लैट बोन है, सिचुएटेड डोर्सल साइड है ऑफ द थोरेसिक बिटवीन कौन सी कौन सी रिब है, ये इंपॉर्टेंट याद रखना है, between second and seventh rib के बीच में होता है। जो रिब होती है, रिब्स होती है, उसके सेकंड से लेकर सेवंथ तक जो होता है वो स्केपुला होता है, ट्रायंगुलर शेप का होता है डोर्सल साइड के अंदर। The dorsal flat triangular body of scapula has slightly elevated ridge called the spine which project as a flat expanded process called the acromion. अब यहाँ पर एक्रोमियन होता है वो क्या होता है आपका, जहां पर जो है एक रिज होता है जिसके साथ में आगे से अटैच होगा। Clear. The clavicle articulate with the acromion, ये जो क्लेविकल होता है आगे वाला जिसको कॉलर बोन भी बोलते हैं क्लेविकल को, ये आर्टिकुलेट होता है कहां पर, एक्रोमियन के साथ में। Below the acromion is a depression called the glenoid cavity which articulate with the head of the humerus to form a shoulder joint. और यहाँ पर जो क्लेविकल हो गया और जो आपका पीछे वाला आपका स्केपुला हो गया, वो दोनों मिलते हैं और वहां पर एक कैविटी बनाते हैं जहां पर ह्यूमरस अटैच हो पाए और वो ग्लिनोइड कैविटी कहलाती है। अब आपको यहां से समझ में आएगा, देखिए ये क्लेविकल दिखाई दे रहा है जिसको कॉलर बोन बोला जाता है, पहले बोल रहा हूँ क्लेविकल को कॉलर बोन बोला जाता है। ये स्केपुला है जो पीछे की साइड होता है, ठीक है, ये दोनों यहाँ पर मिलते हैं और ये क्या हो गया आपका ह्यूमरस, तो ह्यूमरस भी यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पर होती है आपकी ग्लिनोइड कैविटी, ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर होती है आपकी ग्लिनोइड कैविटी, क्लियर हो गया। और ये दोनों जब मिलते हैं केवल और केवल आपका स्केपुला और क्लेविकल, तो वहां पर आपका एक्रोमियन बनता है। ये चीज क्लियर हो गई, ओके। यहीं से सबसे क्वेश्चन पूछा गया, ये देखो लिखा हुआ है clavicle is a long slender bone two curvature, यहाँ पे दो कर्वेचर होते हैं और इसको कॉलर बोन भी बोला जाता है। अब बात करते हैं पेल्विक गिर्डल के बारे में। पेल्विक गिर्डल भी काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इसके अंदर आपका सैक्रम आता है, कोक्सल बोन आता है, आपका इलियम आता है, सॉरी यहाँ पर आपका ये आता है सैक्रम तो उसका हो गया ना वर्टिब्रल कॉलम का, इलियम आता है, प्यूबिस आता है और आपका इस्कियम आता है। देखिए pelvic girdle consist of two coxal bone, each coxal bone is formed by the fusion of three bones ilium, ischium and pubis. तो ये आपका इलियम हो गया, इसियम हो गया और प्यूबिस हो गया, इनको फॉर्म करके आपका क्या बनता है, कोक्सल बोन बनता है। ये आपका कोक्सल बोन दिखाई दे रहा होगा ये।
At the point of the fusion of the above bone is a cavity called the acetabulum of which thigh bone is articulate. तो यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर जहां पर ये आपका फीमर जो है वो अटैच हो रहा है, तो वहां पर जो आपकी कैविटी होती है उसको बोलते हैं एसिटाबुलम कैविटी। ये चीज आपको याद रखना है, क्लियर है। वहां पर अलग कैविटी थी, यहाँ पर अलग कैविटी, तो इस कैविटी का नाम जो है वो दोनों याद रखने। The two half of the pelvic girdle meet ventrally to form the pubic symphysis consider the fibrous cartilage. अब बात करते हैं जॉइंट्स के बारे में। अब मेनली यहाँ पर थ्री टाइप्स के जॉइंट्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं? फाइब्रस जॉइंट होते हैं, कार्टिलेजिनस जॉइंट होते हैं और साइनोवियल जॉइंट होते हैं। अब ये जॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये बता सकते हो? बता सकते हैं। देखिए यहाँ पर इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2009 में क्वेश्चन आया, 13 में, 14 में आया, 17 में आया, 19 में आया, 21 में आया, 22 में आया। अब इससे ज़्यादा क्या इंपॉर्टेंट हो सकते हैं कि यहाँ पे सेवन टाइम्स क्वेश्चन आ चुके हैं, तो इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा? तो सबसे पहले बात करते हैं फाइब्रस जॉइंट के बारे में। फाइब्रस जॉइंट जो होती हैं वो वहाँ पर कोई भी मूवमेंट नहीं होती है। जहाँ पर फाइब्रस जॉइंट, अब मैं थोड़ा सा स्लो इसलिए कर दिया है क्योंकि यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है तो ये समझना अच्छे से। फाइब्रस जॉइंट में कोई भी मूवमेंट नहीं होती है। तो जिस type of joint is shown by the flat skull bone, और ये जो होते हैं वो स्कल बोन के अंदर होते हैं। Fuse end to end, end to end fuse होते हैं with the help of dense fibrous connective tissue. याद रखना है किसकी मदद से आपके कनेक्ट होते हैं, fibrous tissue, dense fibrous connective tissue की मदद से जो है वो अटैच होते हैं। To form the sutures, to form the cranium, उसके अंदर सचर्स टाइप होते हैं जिससे क्रेनियम बनता है। क्लियर हो गया आपको? फाइब्रस जॉइंट याद रखना है जहाँ पे कोई भी मूवमेंट नहीं होती है, स्कल के अंदर होता है, एंड टू एंड यहाँ पर जो है वो डेंस फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से अटैच होता है। फिर बात करते हैं कार्टिलेजिनस जॉइंट के बारे में, याद रख लें। The bones involve are joint together with the help of cartilage, यानी दो बोन जहां पर कार्टिलेज का जॉइंट आ जाता है वो क्या होता है, कार्टिलेजिनस जॉइंट होता है। कैसा? The joint between the adjacent vertebra, हर एक वर्टिब्रा के बीच में जो होते हैं वो कार्टिलेजिनस जॉइंट होते हैं, इसलिए वर्टिब्रल कॉलम में बहुत ही लिमिटेड मूवमेंट होती है। In the vertebral column is of the pattern it is permitted limited movement, ये चीज क्लियर हो गई। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं साइनोवियल जॉइंट्स के बारे में। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है साइनोवियल जॉइंट्स। साइनोवियल जॉइंट्स क्या होते हैं? Are characterized by the presence of a fluid filled synovial cavity. यहाँ पे फ्लूइड फिल्ड कैविटी होती है, क्लियर हो गया। तो यहाँ पर ये जो कैविटी वगैरह होती है between the articulating surface of two bone, यहाँ पे दो बोन के बीच में कैविटी होती है, वहाँ पे फ्लूइड फील्ड होता है और उसकी वजह से सबसे ज्यादा मूवमेंट होती है। Such an arrangement allow considerable movement, बहुत ज्यादा मूवमेंट यहाँ पे शो होती है as compare to other two. The joint help in locomotion and many other movement, और यहाँ पर ये जो होते हैं ये लोकोमोशन और बहुत सारे मूवमेंट के अंदर हेल्प करते हैं ये वाले जॉइंट। अब कौन सा जॉइंट कहाँ पर प्रेजेंट है यही आपको याद रखना है। देखिए बॉल एंड सॉकेट जॉइंट ये आपका ह्यूमरस और पेक्टोरियल ग्रेडल के अंदर होता है। हिंज जॉइंट ये नी जॉइंट या फिर बिटवीन ह्यूमरस एंड अल्ना के बीच में होता है। पाइवोइड जॉइंट ये आपका एटलस और एक्सिस के बीच में होता है जो वर्टिब्रल कॉलम में होते हैं। ग्लाइडिंग जॉइंट ये बिटवीन द कार्पल्स होता है। सैडल जॉइंट ये between the carpal and metacarpal of thumb होता है, ये याद रखना है, मेटाकार्पल ऑफ थंब केवल बोला।
ये हमारे कुछ एक एग्जाम्पल है, ये आपको याद रखना है। Ball and socket joint, hinge joint, pivot joint, gliding joint, saddle joint, MBBS में बाकी डिटेल में पढ़ते रहना। फिर हम बात करते हैं disorder of muscular and skeletal system, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट फोर ईयर में कंटिन्यू क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ से। AIPMT 2012 में, फिर 13 में, फिर 16 में, फिर यहाँ से 19, 20, 21, 22, यानी फोर ईयर से कंटिन्यू क्वेश्चन पूछा गया। इसका मतलब क्या है, हर एक डिसऑर्डर काफी इंपॉर्टेंट हो चुका है। सबसे पहले बात करते हैं माइस्थेनिया ग्रेविस। माइस्थेनिया ग्रेविस क्या है आपका, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। इसी टाइप से पूछा जाता है क्या कुछ है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो होता है उसको अफेक्ट करता है, उसकी वजह से फैटीग, वीकनेस और पैरालिसिस ऑफ स्केलेटल मसल्स भी हो सकता है इस डिजीज के अंदर। नेक्स्ट हम बात करते हैं muscular dystrophy. Progressive degeneration of skeletal muscles होते हैं, ज्यादातर ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, ये याद रखना है, ये जेनेटिक डिसऑर्डर है। माइस्थेनिया ग्रेविस आपका जेनेटिक डिसऑर्डर नहीं है, वो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, जबकि मस्कुलर डिस्ट्रोफी आपका जेनेटिक है, मतलब ये आगे टू आगे जनरेशन में पास आउट हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेटेनी के बारे में। रैपिड स्पेम होती है, मतलब बहुत ज़्यादा वाइल्ड कॉन्ट्रेक्शन होता है। क्यों होता है? अगर वहाँ पे कैल्शियम आयन की कमी हो जाए बॉडी के अंदर तो वाइल्ड कॉन्ट्रेक्शन होते हैं ना, उसको बोलते हैं टेटनी यानी टेटनस वगैरह। ये चीज़ आपको याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अर्थराइटिस के बारे में। इन्फ्लामेशन ऑफ जॉइंट्स हो जाए उसको बोलते हैं अर्थराइटिस हो चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के बारे में। ऑस्टियोपोरोसिस आपका एक एज रिलेटेड डिसऑर्डर है, जहाँ पे बोन मास जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है और इसकी वजह से जो फ्रैक्चर के चांसेस हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं। अब ये होता क्या है, decrease level of oestrogen is a common cause. याद रखना है कौन से हार्मोन कम होता है, ईस्ट्रोजन हार्मोन डिक्रीज हो जाता है, उसकी वजह से इस चीज़ का एक कॉमन कॉज है ऑस्टियोपोरोसिस का। नेक्स्ट हम बात करते हैं गाउट। यहाँ पे इन्फ्लामेशन ऑफ जॉइंट्स होते हैं due to the accumulation of uric acid crystal, यानी यूरिक एसिड क्रिस्टल जो है वो बोन्स जॉइंट्स के बीच में आ जाते हैं, उसकी वजह से वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उसको बोलते हैं गाउट। हर एक पॉइंट आपको अच्छे से याद रख लेना। तो ये सब कुछ इस चैप्टर के लिए खत्म होता है। अब यहाँ पर ये सारे आपके क्वेश्चन वगैरह दिखाई दे जाएंगे, वो अलग से डिस्कस किए जाएंगे। तो ये सब कुछ इस वीडियो के लिए, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।